आज संतवाणी में बुल्लेशाह का एक पद लेने जा रहे हैं। बुल्लेशाह का जन्म 1680 ईस्वी में हुआ और सत्रह ईस्वी तक बुल्लेशाह पंजाब की धरती पर अपना गीत गाते रहे। कहते हैं बुल्लेशाह, जैसी सूरत ऐन दी वैसी सूरत गैन। उर्दू में ऐन और गैन लिखने का तरीका एक ही है, मगर थोड़ा फ़र्क है। जब नीचे नुक्ता लगा दो तो उसको गैन पढ़ते हैं और अगर नुक्ता नहीं लगाया तो उसको ऐन कहते हैं। लेकिन ऐन का अर्थ अल्लाह हो जाता है और गैन का अर्थ संसार हो जाता है। तो परमात्मा और संसार में बहुत ज़्यादा फ़र्क नहीं है। संसार में ही परमात्मा रमा हुआ है और संसार परमात्मा के अंदर ही है, लेकिन एक नुक्ते का फ़र्क है। जिसे हम अल्लाह कहते हैं वह संसार से भिन्न नहीं है, लेकिन फिर भी भिन्न है, कुछ भिन्नताएं हैं। इसलिए इस बात को अष्टावक्र कहते हैं, सब में है एक ही आत्मा है जनक। सारे घटों में, सारे जीवों में एक ही चैतन्य आत्मा का निवास है। सब में है एक ही आत्मा है जनक, प्राणी परमात्मा से नहीं है अलग, क्योंकि प्राणी परमात्मा से अलग नहीं है। प्राणी में ही परमात्मा है और परमात्मा में ही सारे प्राणी, सारे जीव जंतु रहते हैं। तो कहते हैं बुल्लेशाह, जैसी सूरत ऐन दी वैसी सूरत गैन, एक, एक नुक्ते दा फर्क है। लेकिन फ़र्क तो है। फ़र्क क्या है? एक नुक्ते का फ़र्क है। जैसे मैंने बताया कि जो लिखा जाता है ऐन में के नीचे नुक्ता नहीं लगता, गैन में नीचे नुक्ता लग जाता है। एक बिंदु भर का अंतर है, अर्थात एक मुद्दे की बात है। परमात्मा और संसार में एक मुद्दे की बात, और नुक्ता की बात है, मतलब एक, एक बिंदु की बात, एक पॉइंट की बात है, एक, आ, एक मुद्दे की बात है। इस बात को बुल्लेशाह अन्यत्र कहते हैं, एक नुक्ते विच गल मुकदी है। कहते कि एक नुक्ता, एक मुद्दे के कारण बात फिर अधूरी रह जाती है, नहीं तो पूरी हो जाती है। और वह मुद्दा क्या है? वो मुद्दा ओंकार है। पूरे अस्तित्व में अनाहत नाद का संगीत गूंज रहा है। अगर उस अनाहत नाद को तुम जान लेते हो, अगर उस ओंकार तत्व को तुम जान लेते हो, तो फिर परमात्मा का बोध इसी संसार में अपने भीतर ही।
अपने शरीर के भीतर ही उस ओंकार को जानकर अपने असली स्वरूप को, अपने निराकार स्वरूप को तुम जान लेते हो। और अगर उस ओंकार को तुमने नहीं जाना, वो मुद्दे की बात अगर तुमने नहीं जानी, तो फिर संसार तुम्हारे लिए संसार भर ही रह जाता है, उसमें तुम परमात्मा का अनुभव नहीं कर पाते हो। उसी बात को कह रहे हैं कि एक नुक्ते बीच गल मुकदी है, एक नुक्ते के कारण बात पूरी हो जाती है। और एक मुद्दा जोड़ लो, ओंकार को जोड़ लो, तो संसार में ही परमात्मा दिखाई देने लगता है, संसार में ही परमात्मा का अनुभव शुरू हो जाता है। कहते हैं फड़ नुक्ता छोड़ हिसाबानु, कहते उस नुक्ते को पकड़ लो, उस मुद्दे को पकड़ लो, उस ओंकार को पकड़ लो। और संसार में क्या ये जो बुद्धि के तल पर जीते हो, हिसाब किताब करते रहते हो, इसको छोड़ो। कर दूर कुफर दे बाबानु, और ये जितने पंडित हैं, मुल्ला हैं, जो उनकी तकरीरें सुनते हो, उससे अपना दिमाग ख़राब करते हो, उन सबको तो छोड़ो, बस तुम एक तत्व ओंकार को पकड़ लो तो बात पूरी हो जाती है। जिसके लिए यारी साहब एक संत हुए, कहते हैं तब तक लग खोज चला जावे जब तक मुद्दा नहीं हाथ आवे। तुम्हारी खोज कि मैं कौन हूँ, परमात्मा कौन है, आत्मा कौन है, ये खोज तब तक जारी रखो जब तक कि वो मुद्दा नहीं हाथ आ जाए तुम्हारे। और मुद्दा क्या है? वो ओंकार, असली कलमा ओंकार है। जब वो तुम जान लोगे तो तुम्हारी खोज बिल्कुल सही रास्ते पर आ जाएगी और वहाँ से परमात्मा का ज्ञान, आत्मा का ज्ञान शुरू हो जाता है। कहते हैं बुल्लेशाह, एक एक नुक्ते दा फर्क है, अब भूली फिरे कोनैन, लेकिन लोग यूं ही भटक रहे हैं, सब परमात्मा को खोज रहे हैं, सब चाहते हैं कि परमात्मा हमको दिखाई दे। कौन नहीं चाहता है कि परमात्मा को मैं जान लूँ, लेकिन बस एक नुक्ते की बात है, इस ओंकार की बात है। अगर तुमने ओंकार को जान लिया तो परमात्मा को जानना बड़ा सहज है। अगर तुमने ओंकार को नहीं जाना तो भूले फिरो, तीरथ तीरथ जाओ, इस इस व्यक्ति के पास जाओ, उस व्यक्ति के जाओ, इस मुल्ले के पास जाओ, उस पंडित के पास जाओ, इस मंदिर के पास जाओ, उस मस्जिद में जाओ, कुछ भी हाथ नहीं लगता। जिसके लिए बुल्लेशाह अन्यत्र कहते हैं, एक नुक्ता यार पढ़ाया है, एक मुद्दे की बात मेरे यार ने, मेरे मुर्शिद ने पढ़ाया, बताया। कहते हैं ऐन गैन दी इक्का सूरत, ऐन और गैन का सूरत देखने में एक ही है। जैसा मैंने कहा, ऐन कहते हैं प्रभु को, अल्लाह को, खुदा को, और गैन कहते हैं संसार को। दोनों तो एक ही, दोनों की सूरत तो एक ही है, दोनों का अंदाज लिखने का तो एक ही है। तो ऐन गैन दी इक्का सूरत, एक नुक्ते शोर मचाया है। लेकिन एक नुक्ते के चलते सारा शोर है। कहते हैं ये कि या ऐसे इसको कह दो कि ऐसे ही परमात्मा और संसार में ज़्यादा अंतर नहीं है, एक निराकार है और दूसरा आकार है, बस इतना ही तो फ़र्क है। कहते हैं बुल्लेशाह, चल बुलिया चल ओथे चलिए जिथे सारे अंधे। कहते हैं कि इससे तो अच्छा है कि अंधों की बस्ती में चला जाए, अर्थात जो बाहरी, लेकिन क्यों कह रहे हैं, मैं एक मजाक कह रहे हैं कि लोग क्या है, बाहरी रूप और गुण को महत्व देते हैं, बाहरी रूप और गुण को मूल्य देते हैं, लेकिन जो परमात्मा को जानता है वो बाहर से देखने में तो नहीं पता चलता है कि ये परमात्मा का जानकार है कि परमात्मा का जानकार नहीं है। तो चलो ऐसी जगह चलो जिनके पास कोई यार्ड स्टिक नहीं है, केवल बाहरी रूप और बाहरी गुण तक सीमित नहीं है, वहाँ चलो जहाँ परमात्मा की कद्र करने वाले लोग हैं, अर्थात जो बाहरी और रूप या गुण को मूल्य नहीं देते हैं, जिसके लिए कबीर साहब कहते हैं मरनो भलो विदेश में, जहाँ न अपने कोई माटी खाए जानवरों महामहोत्सव होए। जहाँ लोग अपरिचित हों, जहाँ पर केवल बाहरी और बाहरी गुण के चलते लोग मूल्य नहीं देते हो, वहाँ चलो। कहते हैं बुल्लेशाह, ना कोई सारी जात पछाड़े, ऐसी जगह चलो जहाँ पर लोग लोग क्या करते हैं भारतवर्ष में खास करके तुम देखोगे लोग जात पूछते हैं, आप किस जात के हो, और उससे निर्णय लेते हैं कि ये व्यक्ति कैसा होगा। तो कहते हैं ना कोई सारी जात पछाड़े, ऐसा चलो, ऐसी जगह चलो जहाँ कोई हमारी जात को नहीं पहचानता है, क्योंकि हमारी असली जात तो नहीं है। ये जन्म के कारण हमारी जात का निर्धारण कैसे करोगे? हमारी जात तो ब्रह्म है, हम तो हमारे माता पिता तो परमात्मा है, हमारा स्वरूप तो अलग है। किसी जाति में पैदा होने से हमारा उस जाति से क्या संबंध है? जिसके लिए राजस्थान के दरिया साहब कहते हैं, जात हमारी ब्रह्म है, माता पिता है राम, और गिरह हमारा सुन में अनहद में विश्राम। देखो परिचय दे रहे हैं, एक संत का यही तो परिचय है। किस जात, ब्राह्मण जाति में पैदा हुआ कि क्षत्रिय जाति में, कि वैश्य जाति में, कि शूद्र जाति में, क्या ये संत का परिचय हो सकता है? संत का परिचय तो दरिया साहब बता रहे हैं, जाति हमारी ब्रह्म है, यह ब्रह्म जाति है हमारी। तो कहते हैं माता पिता है राम, और संसार के लोग हमारे माता पिता नहीं है, हमारे माता पिता तो परमात्मा है, राम है। और गिरह हमारा शून्य में, और ये माटी और ईंट और पत्थरों का घर तो हमारा घर नहीं है। हम असली हमारा घर तो शून्य में है, भीतर शून्याकाश में है, बोध में अंतराकाश में है, वह वहाँ हमारा असली घर है। और अनहद में विश्राम और अनाहत नाद मैं सुनता हूँ तो वो हमारी विश्राम स्थली है। ये एक संत का असली परिचय होता है, एक फ़कीर का असली परिचय होता है।
कहते हैं बुल्लेशाह कि ना कोई साड़ी जात पछाड़े या ना कोई सानू मन्ने, ऐसी जगह चलो जो कोई जात पात के आधार पर हमारे विषय में धारणा नहीं बनाता है और ना कोई हमें कोई मान दे दे कि जाति के आधार पर हमें सम्मान दे, क्योंकि तुम झूठे परिचय के आधार पर तुम हमें सम्मान दे रहे हो। कहते हैं बुल्लेशाह, भट्ट नमाजा चिक्कड़ रोजे, बड़े साहस का वक्तव्य है, बड़े साहस का वक्तव्य है। कहते भाण में जाए ये नमाज और कीचड़ में गिरे ये रोजा। देख रहे हो जो इस्लाम के पांच अरकान हैं, जो ब्राह्मिक रिलीजन में है, तो वो कहते हैं इन सब से क्या होगा बताओ। असली बात मुद्दे की बात है, ओंकार को जानो, असली कलमा को जानो, पाक कलमा को जानो, वो असली बात है। कहते कहते हैं भट्ट नमाजा चिक्कड़ रोजे, भाण में जाए नमाज, कीचड़ में गिरे रोजे। और कहते हैं क्या, कलमे ते फिर गई स्याही, और कलमा पर स्याही फिर जाए, स्याही पोत दी जाए। कितने साहस का वक्तव्य है, क्योंकि असली कलमा का अर्थ ओंकार होता है। तो उस कलमे को पढ़ो जिसके जिसको किसी अक्षर से पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, किसी किताब को पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, वो तो भीतर वो कलमा कल कल कर रहा है। बुल्लेशाह शव अंदरों पाया, कहते हैं कि अपना जो मेरा जो प्रियतम प्रभु है वो किसी किताब से नहीं मिलता है, उसको तो मैंने अपने भीतर पा लिया है। अपने भीतर वो पढ़ने, बाहर किताबों में पढ़ने की चीज़ नहीं है, वो तो भीतर जानने की चीज़ है। जिसके लिए सुल्तान बाहू कहते हैं कि बेते पढ़ के फाजिल होए, ये अक्षर ज्ञान, ये वाचक ज्ञान अर्जित करके लोग विद्वान हो जाते हैं, फाजिल हो जाते हैं। अलिफ न पढ़िया किससे हो, लेकिन अलिफ कहते हैं ओंकार को कहते हैं, लेकिन ये कोई भी उस ओंकार को नहीं पढ़ता है। असली अलिफ जो है, असली पढ़ाई तो ओंकार की पढ़ाई है। कहते हैं कि जय पढ़या तिस शौह न लद्धा, और कहते हैं ओंकार को छोड़ करके अन्य जो भी तुमने पढ़ाई की है, कहते हैं तो पढ़या तिस शौह न लद्धा, कहते हैं कि उसने अपने प्रियतम को नहीं पाया। कोई भी वाचक ज्ञान अनुभव ज्ञान के बिना पूरा नहीं है। चाहे वाचक ज्ञान कितना भी पढ़ो, उस प्रियतम परमात्मा को तुम नहीं जान सकते। ओंकार को छोड़ करके तुमने जो भी पढ़ाई की है, तिस कहते हैं तिस शौह न लद्धा, उसने अपने प्रियतम को, उसने परमात्मा को नहीं पाया, वो परमात्मा को पा भी नहीं सकता। आज जा पढ़या कुछ तिस से हो, कहते हैं कि जिसने अलिफ को पढ़ा है, जिसने मुद्दे को पढ़ा है, जिसने ओंकार को पढ़ा है, उसने ही परमात्मा को पाया है। कहते हैं बुल्लेशाह, बुल्ले शाह शव अंदरों पाया और भूली फिरे लुकाई। लेकिन उस अंदर जो अनाहत नाद की तरह गूंज रहा है, ओंकार हमारे भीतर गूंज रहा है, और उसको न जान करके लोग इधर उधर भटकते फिरते हैं। कोई तीर्थ में भटकता है, कोई किताबों में भटक जाता है, कोई मंदिर मस्जिद में भटक जाता है। तो भटके हुए लोगों की फौज सारे संसार में घूम रही है, जिसके लिए कबीर साहब कहते हैं पूजा सेवा नेम व्रत। ये भटके हुए लोग क्या कह, करते हैं? पूजा करते हैं, सेवा करते हैं, नियम व्रत का पालन करते हैं। ये सब गुड़ियन का सा खेल। कहते हैं ये गुड़ियों का खेल से ज़्यादा इसका मूल्य नहीं है। जब लगी पीव परसे नहीं, जब तक प्रियतम को देखो नहीं, उसको परसो नहीं, तो या उसको अनुभव नहीं करो, तब लगी संशय मेल, तब तक तुम्हारा चित्त संशय से भरा होता है और तुम परमात्मा को नहीं जान सकते। संत वाणी को यही विराम देते। नॉलेज।